बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे Millikan's oil drop method. और इस टॉपिक में हम फर्स्ट देखेंगे डायग्राम, उसकी थ्योरी, फिर रिज़ल्ट निकालेंगे और then इसकी एमसीक्यूज़ देखेंगे। ठीक है, तो चलते हैं हम टॉपिक की तरफ। उससे पहले आपको एक बात बताता चलूँ कि पिछले टॉपिक में मैंने काफ़ी एमसीक्यूज़ आपको टॉपिक में करवाई थी, तो वो ज़रूर देखें। उसी से आगे मैंने फिर फर्दर एमसीक्यूज़ करवानी है, वो फिर कभी नेक्स्ट लेक्चर में रखूँगा। आज का topic Millikan's oil drop method है। तो Millikan's oil drop method में हम बेसिकली चार्ज फाइंड करते हैं। मिलिकन साइंटिस्ट का नाम है और इस साइंटिस्ट ने ये प्रूफ किया था कि जो जो चार्ज होता है ऑयल ड्रॉप पे, वो इलेक्ट्रॉन के चार्ज के मल्टीपल होता है। यानी हम देखना चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज है। ठीक है, वो हम जानते हैं 1.6 10 पावर माइनस नाइनटीन इस एक्सपेरिमेंट से फाइंड करेंगे। और ये जो बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ, वो ये देखने जा रहे हैं कि चार्ज की वैल्यू फिक्स होती है, कांस्टेंट होती है, जिसको हम कहते हैं क्वांटाइज्ड होती है। चार्ज क्वांटाइज्ड क्वांटिटी है, ये हमने पढ़ा। ये मैंने एंटी टेस्ट का एंटी टेस्ट के एमसीक्यूज भी अपलोड किए हुए हैं, तो उसमें भी मैंने ये बताया, ये स्टेटमेंट की आपको भी इसमें बता रहा हूँ। शुरू में बताई थी आपको ये बात लेक्चर के स्टार्टिंग में कि चार्ज क्वांटाइज्ड होता है। अब क्वांटाइज्ड का मतलब क्या होता है? क्वांटाइज्ड का मतलब ये होता है कि चार्ज फिक्स वैल्यू रखता है, हर वैल्यू नहीं रखता। ठीक है, अब कैसे फिक्स रखेगा, एक पर्टिकुलर वैल्यू रखेगा, वो आज इसमें प्रूफ करेंगे, रिजल्ट में हम देखेंगे। तो चलते हैं हम नेक्स्ट स्टार्ट लेते हैं। Millikan's oil drop method में ये मैंने इधर डायग्राम ड्रा की हुई है और इस डायग्राम में ये जो ब्लॉक ड्रा किया ये चैम्बर है। ठीक है, इसके अंदर एयर भी होगी। कुछ होते हैं चैम्बर जिसमें हम कहते हैं एयर नहीं है, वैक्यूम है, लेकिन इधर ऐसा नहीं है। इस चैम्बर के अंदर ये जो ब्लॉक है इसके अंदर एयर भी है और इसकी एक साइड पे विंडो लगी हुई है, इसको हम कह देंगे विंडो वन। ठीक है, ये जो बारीक लाइन है ना, ये देखें बोल्ड लाइन है और इसके दरमियान बारीक लाइन है तो विंडो वन, और इधर क्या लगी हुई है विंडो टू। विंडो से हम देखेंगे मिरर की ग्लास लगा होगा इसके इनसाइड देखने के लिए इधर। अच्छा देखें इधर ऑटोमाइज़र लगा हुआ है। ऑटोमाइज़र से क्या होगा, यहाँ पे ऑयल ड्रॉप्स आउट होंगे और इन प्लेट्स की तरफ नीचे आएंगे ड्यू टू ग्रेविटी, वेट होगा तो डाउनवर्ड आएंगे, और इन प्लेट्स पे होल होगा। इधर मैं होल ड्रा कर लेता हूँ, ठीक है। तो होल को हम एच से लिखते हैं, तो इधर मैं एच लिख लेता हूँ, एच फॉर इधर होल है, ठीक है। और ये ऑयल ड्रॉप इधर क्या कर रहे हैं, डाउनवर्ड मूव करते हुए आएंगे और प्लेट्स के दरमियान में आ जाएंगे। और ये प्लेट्स जो हैं, इन प्लेट्स को हमने बैटरी से कनेक्ट किया हुआ है, मतलब वोल्टेज अप्लाई किया हुआ है। और देखें अपर प्लेट को पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच किया है, तो इधर फिर अपर प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, और लोअर प्लेट को नेगेटिव से कनेक्ट किया हुआ है तो लोअर प्लेट पे नेगेटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अब देखें ये जो चार्ज है, ये ये जो चार्ज कह रहा हूँ, ये जो ऑयल ड्रॉप है, ऑयल ड्रॉपलेट है, ऑयल ड्रॉप, और अगर ड्रॉप वेरी स्मॉल हो तो उसको ड्रॉपलेट कहते हैं, इसलिए मैं इधर कह रहा हूँ ऑयल ड्रॉपलेट। ऑयल ड्रॉपलेट कहाँ से निकला है? ऑटोमाइजर से निकला है। ऑटोमाइजर की नोजल है, नोजल कहते हैं स्मॉल होल को। और जब इतने बारीक होल से ये लिक्विड, ऑयल लिक्विड बाहर आउट होगा तो ऑयल लिक्विड की इस ऑटोमाइजर की दीवारों के साथ, वॉल के साथ फ्रिक्शन होगी और फ्रिक्शन से चार्ज आता है, ठीक है। अब देखें ये प्लास्टिक है, लेट ये जो ऑटोमाइजर की ये जो दीवारें हैं ये प्लास्टिक की हैं और ये लिक्विड है, ऑयल लिक्विड है, और जब ये लिक्विड ऑयल दीवारों के साथ फ्रिक्शन करता हुआ आएगा तो इस पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। लेट नेगेटिव चार्ज आएगा, प्लास्टिक नेगेटिव चार्ज ज़्यादा रखता है तो वो ऑयल को ट्रांसफ़र कर देगा। अब ये negative charge particle electron, negative charge oil droplet यहाँ पे आउट होंगे और इस प्लेट के इनसाइड आ जाएंगे। अब लेट कर लें यहाँ पे ये, ये मैं डॉट रेड कलर का ड्रा कर लूँ, ये ऑयल ड्रॉपलेट है जिस पे कौन सा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। अब देखें इन प्लेट्स के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड भी है। इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से किस तरफ होगी, नेग पोस्ट, हमें पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा पॉजिटिव प्लेट से नेगेटिव प्लेट की तरफ होती है। ये हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन आ गई, ठीक है। और चार्ज ड्रॉपलेट इसके दरमियान में सस्पेंड हो जाएगा। अब सस्पेंड कैसे होगा, हमें आ, कैसे पता चलेगा कि सस्पेंड हो गया है इन प्लेट्स के दरमियान? चार्ज पार्टिकल सस्पेंड होने का मतलब है कि इनके दरमियान, प्लेट्स के दरमियान इन बिटवीन कहीं पे स्टॉप हो जाएगा, रुक जाएगा, यानी सस्पेंड हो जाएगा। हम इधर विंडो से देख रहे हैं। अब विंडो से कैसे देख रहे हैं, यहाँ पे हमने क्या किया हुआ है, यहाँ पे लाइट सोर्स है और लाइट सोर्स को हम लेट कर लेते हैं एस है। लाइट सोर्स के बिल्कुल आगे हमने रखा हुआ है लेंस, और लेंस का मकसद आप जानते हैं, लेंस लाइट जब पड़ेगी लेंस पे तो यहाँ से फोकस हो जाएगी, और फोकस होके कहाँ पे आएगी, इस ऑयल ड्रॉपलेट पे आएगी। और लाइट को क्यों हमने इसके इनसाइड भेजा? इसलिए भेजा क्योंकि चैम्बर क्लोज है, इसके अंदर अंधेरा हो जाएगा, तो हमें देखना है। तो देखने के लिए लाइट सोर्स से लाइट लेंस पे पड़ी और सीधी फोकस हुई कहाँ पे? दरमियान में। और दरमियान में क्या है? ऑयल ड्रॉपलेट है। हमें ऑयल ड्रॉप नजर आना शुरू हो जाएगा। ऑयल ड्रॉपलेट वेरी स्मॉल होते हैं। अब इसको देखने के लिए माइक्रोस्कोप का सहारा लेते हैं और आप अपनी बुक पे देखेंगे ना तो माइक्रोस्कोप इस तरह से आपकी बुक में डॉटेड सर्कल लगा हुआ है। ये जो डॉटेड सर्कल लगा हुआ है और साथ इधर लिखा हुआ है capital M, capital M dotted circle का मतलब है कि इधर इसके यहाँ पे क्या है, या ऊपर से क्या देख रहे हैं, माइक्रोस्कोप से हम इसको देख रहे हैं। तो लेट हम इसको माइक्रोस्कोप से देख रहे हैं, ठीक है, इसके अंदर ये माइक्रोस्कोप लगी होगी जिससे हम इसको देख रहे होंगे, ठीक है। ये मैंने डॉट रिमूव कर दिए, अंडरस्टूड है, माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोप लगी होगी। अब माइक्रोस्कोप से हम देख रहे हैं कि ये चार्ज पार्टिकल रेस्ट में आ गया है, रुक गया है। जब स्टॉप हो जाएगा, सस्पेंड हो जाएगा, इसका मतलब क्या होगा कि इस चार्ज पार्टिकल पे, इस चार्ज पार्टिकल को मैं यहाँ पे अब ड्रा कर लेता हूँ, इस चार्ज पार्टिकल पे एक तो डाउनवर्ड फोर्स लग रही है जिसको हम कहेंगे ग्रेविटेशनल फोर्स, और ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला है एम जी। और दूसरी फोर्स देखें, चूंकि ये नेगेटिव चार्ज है और इस पे आप देखें अपवर्ड फोर्स लगेगी, अपवर्ड अट्रैक्टिव फोर्स लगेगी, ये नेगेटिव है तो अपर प्लेट पॉजिटिव है, तो अपर के साथ, अपर पॉजिटिव प्लेट के साथ इस चार्ज नेगेटिव चार्ज की अट्रैक्शन होगी, तो अपवर्ड एक और फोर्स लगेगी जिसको हम कह देंगे कूलम इलेक्ट्रिक फोर्स। इलेक्ट्रिक फोर्स को किससे लिखेंगे? एफ ई से। और इलेक्ट्रिक फोर्स का फॉर्मूला हम जानते हैं क्यू ई से, क्यू, क्यू ई होता है। और इधर डाउनवर्ड कौन सी फोर्स लग रही है? ग्रेविटेशन फोर्स। और ग्रेविटेशन फोर्स को हम किससे लिखते हैं? एफ जी से, ठीक है। तो ये जो ऑयल ड्रॉपलेट है इस पे टू फोर्सेस लग रही हैं, एक अपवर्ड, अपवर्ड फोर्स लग रही है इस पे इलेक्ट्रिक फोर्स जो कि अट्रैक्शन की फोर्स है, और डाउनवर्ड इसके ग्रेविटेशन फोर्स है, वेट की वजह से जो फोर्स डाउनवर्ड होगी। ये दोनों फोर्सेस लग रही हैं, ये दोनों इक्वल होंगी और ऑपोजिट होगी, कैंसिल करेंगी, तो कैंसिल करेंगी तो ये चार्ज पार्टिकल यहाँ पे क्या हो जाएगा? रेस्ट में आ जाएगा। रेस्ट में आ जाएगा यानी सस्पेंड हो जाएगा, जो कि हम माइक्रोस्कोप से देख रहे होंगे। इधर से लाइट माइक इसके इनसाइड आएगी, माइक्रोस्कोप से हम देखेंगे ये रेस्ट में है। जब रेस्ट में होगा तो इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक फोर्स इक्वल है ग्रेविटेशन फोर्स के, और ये हम एडजस्ट कर रहे होते हैं। बैटरी के वोल्टेज चेंज करेंगे तो यहाँ पे, यहाँ पे चार्ज चेंज होगा, यानी यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज होगी, मतलब इलेक्ट्रिक फोर्स चेंज होगी। ये फोर्स इलेक्ट्रिक फोर्स कम ज़्यादा करके हम कितनी इक्वल कर देंगे? ग्रेविटेशन फोर्स के इक्वल कर देंगे। और जब इक्वल हो जाएगी तो इसका मतलब है चार्ज यहाँ से ये क्या हो गया, सस्पेंड हो गया। तो इधर हमें पता चल गया कि जब भी चार्ज सस्पेंड होगा तो इसका पता मतलब ये होगा कि इलेक्ट्रिक फोर्स ग्रेविटेशन फोर्स की इक्वल हो गई है। और जब इक्वल हो जाएगी तो हम वैल्यूज पुट करते हैं। इलेक्ट्रिक फोर्स का हम फार्मूला जानते हैं क्या होता है, क्यू ई के इक्वल होता है, और ग्रेविटेशन इलेक्ट्रिक फोर्स ये होगी और ग्रेविटेशन फोर्स का फार्मूला होता है एम जी। और यहाँ पे हम चार्ज फाइंड करना चाह रहे हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इलेक्ट्रिक फील्ड का फार्मूला लिख दें। इलेक्ट्रिक फील्ड का आपने फार्मूला पढ़ा होगा E is equal to V over डी होता है, जो कि आपने पढ़ा था ना E is equal to minus delta V over delta R पढ़ा था। तो माइनस को रिमूव कर दिया मैग्नीट्यूड के लिए, और आर की जगह क्या लिख दिया, डी लिख दिया, डेल्टा, डेल्टा को भी रिमूव कर दिया, इसको सिंपल फार्मूला लिख दिया। तो E is equal to V over D को यहाँ पे ई की वैल्यू लगाएं तो यहाँ पे फार्मूला जो बन जाएगा, मैं इधर दूसरी साइड पे लिख रहा हूँ, यहाँ पे आप लगाएंगे तो ये आ जाएगा क्यू इंटू ई की जगह पे क्या आ जाएगा, ई की जगह पे आ जाएगा we over D आ जाएगा, और साथ इधर इक्वल किसके हैं, ये आ जाएगा एम जी के इक्वल आ जाएगा। हमने वैल्यूज पुट की, ई की जगह ये पुट कर दी we over D. अब चार्ज तो हमने फाइंड करना है, तो चार्ज किसके इक्वल आ जाएगा, डी दूसरी साइड पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो डी को मल्टीप्लाई कर दिया और वी इस इक्वेशन पे के डिवाइड हो जाएगा। तो ये हमारे पास फार्मूला आ गया। इस फार्मूले को हम नाम रख देते हैं इक्वेशन वन, और ये चार्ज का फार्मूला आ गया। इस फार्मूले से हम चार्ज फाइंड कर सकते हैं। अगर हमारे पास इस चार्ज पार्टिकल का मैस हो और ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन 9.8 होता है, डी डिस्टेंस बिटवीन प्लेट्स है, अगर हमें प्लेट्स के दरमियान डिस्टेंस मालूम हो और जो बैटरी से वोल्टेज अप्लाई किया है इसको पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा, चार्ज आ जाएगा। कितना चार्ज है उस ऑयल ड्रॉपलेट पे, कितना चार्ज है, ठीक है। अब देखें अगर हमें मैस we का पता है जो बैटरी से दे रहे हैं, डी बिटवीन प्लेट्स डिस्टेंस है, ये भी हमें नॉन होगा, जी 9.8 हमें पता है। अगर मैस हमें नहीं पता क्योंकि ऑयल ड्रॉपलेट कुछ बड़े होंगे कुछ स्मॉल होंगे, मैस का नहीं पता, तो मैस हमने डिटरमाइन करना है। तो मैस डिटरमाइन करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे ये करना पड़ेगा कि बैटरी को स्विच्ड ऑफ करना है। जब बैटरी स्विच्ड ऑफ हो जाएगी तो इससे क्या होगा, बैटरी स्विच्ड ऑफ होने से यहाँ पे जो वोल्टेज है, आप देखें ये बैटरी स्विच्ड होगी, यहाँ पे जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज है ये ख़त्म हो जाएगा, और जब नेगेटिव पॉजिटिव नहीं होगा तो इलेक्ट्रॉन की इसके साथ अट्रैक्शन नहीं होगी। जब अट्रैक्शन नहीं होगी, फर्ज कर ले मैं कहता हूँ कि बैटरी को स्विच ऑफ कर दिया, अब ये पॉजिटिव भी यहाँ से रिमूव हो गया और यहाँ से नेगेटिव भी रिमूव हो गया। अब जब रिमूव हो गया तो ऊपर वाली ट्रैक इलेक्ट्रिक फोर्स तो खत्म हो गई, सिर्फ नीचे वाली कौन सी फोर्स रह जाएगी, ग्रेविटेशनल फोर्स रह जाएगी। और जब नीचे की तरफ आ रहा है तो ग्रेविटेशन फोर्स है। एक बात मैंने बताई थी कि इसमें एयर है, जब ये नीचे की तरफ आ रहा है तो इस पर एयर की फ्रिक्शन होगी, एयर की फ्रिक्शन कितनी लगेगी, अब यहाँ पे एयर की फ्रिक्शन अपवर्ड लगेगी, जिसको हम क्या कह देंगे, ड्रैग फोर्स कह देंगे। अब इसको मैं इधर ड्रा कर लेता हूँ, ये ऑयल ड्रॉपलेट है, इस पे जब बैटरी स्विच ऑफ की तो सिर्फ एक ही फोर्स रहेगी जो कि ग्रेविटेशन फोर्स है डाउनवर्ड, और जब एयर होगी इसके अंदर नीचे आ रहा है तो एयर की वजह से फ्रिक्शनल फोर्स लग रही है, और फ्रिक्शन फोर्स को ड्रैग फोर्स कहते हैं। अब देखें पहले अपवर्ड कौन सी फोर्स आ रही थी, इलेक्ट्रिक फोर्स थी, अब अपवर्ड कौन सी फोर्स है, ड्रैग फोर्स है। जब इलेक्ट्रिक फोर्स अपवर्ड थी तो स्टॉप हो गया था, रेस्ट में आ गया था। अब ड्रैग फोर्स अपवर्ड है तो अब स्टॉप नहीं होगा। अब क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, ये ड्रैग फोर्स इक्वल हो जाएगी ग्रेविटेशनल फोर्स के। अब क्या हो रहा है, ड्रैग फोर्स ग्रेविटेशन फोर्स की इक्वल हो जाएगी, फोर्स इक्वल है, बैलेंस करेगी, नेट फोर्स जीरो होगी। तो यहाँ पे क्या होगा, चार्ज यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ मूव करेगा, जिसको हम क्या कहते हैं, इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। ये बातें मैंने पहले भी आपको पिछले टॉपिक में बताई थी।
इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में, ठीक है। तो क्या हो रहा है, जब ड्रैग फोर्स आएगी, इधर क्या था, इलेक्ट्रिक फोर्स थी, इलेक्ट्रिक फोर्स केस में ये जब इलेक्ट्रिक फोर्स इससे कैंसिल करेगी तो फिर ये स्टॉप हो जाएगा, क्योंकि इधर हम खुद अप्लाई कर रहे थे, इलेक्ट्रिक फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, किससे अप्लाई कर रहे हैं, बैटरी के थ्रू कर रहे हैं। बैटरी काम, बैटरी के वोल्टेज कम ज़्यादा करने से ये फोर्स कम हो रही थी, ये अप्लाइड फोर्स हो गई। फिर इधर तो हम कोई फोर्स नहीं लगा रहे, इधर ग्रेविटेशन फोर्स भी खुद ही लग रही है और ये फ्रिक्शन की फोर्स भी अपवर्ड खुद ब खुद लग रही है। तो जब खुद ब खुद लगने वाली फोर्स इक्वल कैंसिल करें, ये दोनों कैंसिल करेंगे तो तब उसके बाद यूनिफॉर्म वेलोसिटी से डाउनवर्ड आएगा, और जब यूनिफॉर्म वेलोसिटी से डाउनवर्ड आएगा तो इसको हम कहते हैं इक्विलिब्रियम में आ गया। अब देखें इधर से ये आ गया। अब ड्रैग फोर्स का हम फॉर्मूला जानते हैं, इधर लिखें ड्रैग फोर्स किसके इक्वल होती है। ड्रैग फोर्स हम जानते हैं इक्वल होती है six pi eta R V और टी। वी टी का मतलब है टर्मिनल वेलोसिटी। टर्मिनल वेलोसिटी कहते हैं कांस्टेंट वेलोसिटी से, ये कांस्टेंट वेलोसिटी से डाउनवर्ड आ रहा है, जो कि फर्स्ट ईयर में आपने पढ़ी हुई है टर्मिनल वेलोसिटी, और ये फॉर्मूला भी पढ़ा हुआ है is equal to M G, gravitation force का फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पे देखें हमारे पास, अ, हमने फाइंड करना है मैस, तो मैस फाइंड करें तो मैस फाइंड करने के लिए ऐसा करते हैं हम, अ, इसको आप एम को पुट करें तो आप जानते हैं कि डेंसिटी का फॉर्मूला होता है मैस पर यूनिट वॉल्यूम, ये वी वॉल्यूम है इधर, और इधर से मैस किसके इक्वल आ जाएगा, वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दें तो ये आ जाएगा एम इंटू डेंसिटी आ जाएगा, सॉरी ये आ जाएगा वॉल्यूम मल्टीप्लाई होगा तो आ जाएगा वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। ये मैस का फॉर्मूला हमारे पास आ गया। अब यहाँ पे वॉल्यूम लगाएं, चूंकि ये जो ऑयल ड्रॉपलेट है ये स्फेरिकल है और स्फेरिकल का वॉल्यूम हम जानते हैं four by three pi R cube होता है, ठीक है, ये आपने डायरेक्ट याद रखना है, four by three pi R cube, और ये वॉल्यूम इधर पुट कर लेते हैं, और ये कांस्टेंट है, ये फॉर्मूला होता है, स्फेरिकल है ऑयल ड्रॉपलेट तो स्फेरिकल का फॉर्मूला होगा ये, और यहाँ पे वॉल्यूम की वैल्यू पुट कर दें तो ये आ जाएगा M is equal to four by three pi R cube और ये डेंसिटी। अब ये जो फार्मूला आ गया एम का, ये इधर पुट कर दें मैस का, मैस का फार्मूला यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारे पास ये अब फार्मूला बन जाएगा six pi eta R, eta कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी जो फर्स्ट में पढ़ा हुआ है, फ्रिक्शन इफेक्ट को बता रहा है, ठीक है। V T terminal velocity is equal to M की जगह पे क्या आ जाएगा four by three pi R cube density, और साथ इधर क्या है, इधर जी आ रहा है, ये हमने एम की वैल्यू इधर पुट कर दी। अब इसमें देखें यहाँ पे आर, अ, वन आर है, इधर आर क्यूब है, तो वन are इससे कैंसिल हो जाएगा, इधर आर स्क्वायर आ जाएगा, आर स्क्वायर की हम वैल्यू निकालेंगे क्योंकि रेडियस हम निकालना चाह रहे हैं। तो पहले तो आप मास निकाल लें, मास, मास क्या आया, ये आ गया, हम फाइंड कर रहे थे ना, मैस फाइंड करना था, मैस फाइंड हो गया। अब इधर जब मैस फाइंड हो गया तो मैस के फॉर्मूले में देखें क्या अननोन है, पाई कांस्टेंट है, डेंसिटी कांस्टेंट है, फोर बाई थ्री कांस्टेंट है, रेडियस वेरिएबल है। तो रेडियस फाइंड करने के लिए ये वैल्यू सीधे पुट की तो रेडियस का इधर फॉर्मूला आ जाएगा नाइन, इसको सॉल्व कर लें, आर स्क्वायर आ जाएगा इधर, एक आर कैंसिल हुआ तो बाकी फैक्टर इधर रह जाएंगे, तो सॉल्व करने से डायरेक्ट मैं लिख रहा हूँ, आप कर लीजिएगा, सॉल्व करने से क्या आ जाएगा नाइन Eta V T divided by two rho g, ठीक है। अब अंडर रूट है, इसको भी रिमूव कर दें, स्क्वायर लेंगे दोनों तरफ, सॉरी अंडर रूट लेंगे दोनों तरफ या स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या आ जाएगा, इधर आ जाएगा under root nine eta V T over two rho g. ये रेडियस का हमारे पास फार्मूला आ गया, ठीक है, रेडियस आ गया। और इधर क्या फाइंड कर लिया हमने, ये मैस है, ये रेडियस है, और यहाँ पे हमने चार्ज फाइंड कर लिया था। अब ज़रा देखिएगा इन ये जो फार्मूले हमने फाइंड किए हैं इसका ज़रा पैटर्न चेक करें। अच्छा, ये पैटर्न मैंने यहाँ पे लिख लिया है, ये तीन फार्मूले हमने अभी बनाए हैं। ये चार्ज का पहला फार्मूला बनाया। चार्ज अगर फाइंड करना है तो क्या क्या चाहिए, पोटेंशियल डिफरेंस वोल्टेज चाहिए, डी डिस्टेंस बिटवीन प्लेट्स चाहिए, जी नाइन पॉइंट एट हमें याद है, मैस चाहिए, मैस ना मालूम हो, अनडिटर्मन करना है तो क्या करेंगे, मैस का ये फार्मूला लगा लें। और मैस में क्या है, पाई हमें पता है थ्री पॉइंट वन फोर होता है, फोर बाई थ्री कॉन्स्टेंट है, रेडियस अननोन होगा, ठीक है, कोई भी ऑयल ड्रॉपलेट है, लेट ये ऑयल ड्रॉपलेट है, इसका रेडियस अननोन होगा। कोई चार्ज का ड्रॉपलेट बड़ा है तो रेडियस ज़्यादा होगा, ड्रॉपलेट स्मॉल है तो रेडियस स्मॉल होगा। तो ये रेडियस अगर अननोन है तो रेडियस फाइंड करने के लिए ये फॉर्मूला लगा लेंगे। और रेडियस फाइंड करना है तो क्या चाहिए, विस्कोसिटी। विस्कोसिटी फ्रिक्शन इफेक्ट बता रहा है कि जो ऑयल ड्रॉपलेट एयर में आ रहा है तो ऑयल ड्रॉपलेट की एयर के साथ कितनी फ्रिक्शन है वो हमें गिवन होगी, हमें याद होगी या टेबल में दी होगी, न्यूमेरिकल में दी होगी। और रो डेंसिटी है वो हमें याद होगी कितनी है, एयर की डेंसिटी होती है वन पॉइंट टू नाइन, ठीक है, और जी नाइन पॉइंट एट होता है। और वी टी टर्मिनल वेलोसिटी है, टर्मिनल वेलोसिटी अगर हम फाइंड करना चाहते हैं तो ये फॉर्मूला लगा लें, आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ी हुई है, एस ओवर टी, ठीक है, ये, ये जितना भी डिस्टेंस है। अगर ये चार्ज पार्टिकल ऑयल ड्रॉपलेट एक प्लेट से दूसरी प्लेट तक आता है तो कि-, टोटल कितना डिस्टेंस भी कवर कर सकता है, ये डी, यानी किस प्लेट्स के दरमियान टोटल डिस्टेंस ही डी है तो डी के बराबर कर सकता है। तो लेट करें चार्ज एक प्लेट से दूसरी प्लेट पे आता है तो ये डी लगा लेंगे, डिस्टेंस फॉरवर्ड, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट कह लें। अब देखें ये डी और टाइम हमें कैसे फाइंड करना है। टाइम फाइंड करने के लिए स्टॉप वॉच होगी, आप स्टॉप वॉच से देख रहे होंगे कि ये ऑयल ड्रॉपलेट एक प्लेट से जब दूसरी प्लेट पे आता है तो कितना टाइम लेता है, वो टाइम नोट कर लेंगे। डिस्टेंस इसके ऊपर ही लिखा होगा, डिवाइस के ऊपर लिखा होगा, डिवाइड करेंगे वेलोसिटी आ जाएगी। वेलोसिटी को इधर पुट कर दें, जब आप वेलोसिटी को इधर पुट कर देंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ये वी टी हमें अननोन थी वो पुट कर दी, डो जी और ईटा ये हमें दिए होंगे, गिवन होंगे, पुट करेंगे रेडियस आ जाएगा, और रेडियस को इधर पुट करेंगे तो सॉल्व करेंगे मैस आ जाएगा, और मैस को इधर पुट करेंगे तो चार्ज आ जाएगा। और ये जो चार्ज फाइंड किया था ऑयल ड्रॉपलेट Millikan's ने, इसके बारे में ये कहता है कि चार्ज किसके इक्वल होता है, charge is equal to N E. ये इसका रिजल्ट है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। जो जो सारी बात हमने की उसका रिजल्ट क्या निकला, Q is equal to N E. इसने कहा था चार्ज क्वांटाइज्ड होता है, मतलब हर ड्रॉपलेट पे चार्ज की वैल्यू फिक्स थी, मतलब बहुत सारे ऑयल ड्रॉपलेट हैं यहाँ पे, तो किसी पे एक इलेक्ट्रॉन के बराबर चार्ज है, किसी ऑयल ड्रॉपलेट पे दो इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, किसी ऑयल ड्रॉप पे तीन इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, किसी ऑयल ड्रॉप पे दस इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, मतलब फिक्स इलेक्ट्रॉन के बराबर चार्ज आ रहा है। तो अब लेट कर लें कि अगर एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है तो इधर एन की जगह क्या आ जाएगा, एन की जगह वन आ जाएगा। तो एन की जगह वन लगाएंगे तो ये क्या आ जाएगा, Q is equal to E आ जाएगा। और ई किसके इक्वल होता है, one point six into ten power minus nineteen coulomb. तो ये अब अगर ऑयल ड्रॉपलेट में एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है तो एन वन पुट किया तो सोल्व किया तो ये आ गया। और ये कित-, किसका चार्ज होता है हमें पता है, ये इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, ठीक है। तो हम फिर यहाँ से एक और बात कह सकते हैं, जो मिनिमम चार्ज होता है वो इलेक्ट्रॉन का होता है, क्योंकि इस क्वेश्चन में जो हमने निकाला, ये जो क्वेश्चन हमने ये इसने हमें रिजल्ट बताया कि जो ऑयल ड्रॉपलेट पे चार्ज है वो integral multiple of minimum charge of electron होता है। और ये कैसे प्रूव किया, इधर एन की जगह वन लगा दिया तो एक, एक इलेक्ट्रॉन का आ जाएगा, एन की जगह टू लगा दें तो क्या आ जाएगा, Q is equal to two E आ जाएगा। अगर एन की जगह पे क्या लगा लें, थ्री लगा लें तो Q is equal to three E. मतलब इस तरह से ये पैटर्न बनता जाएगा, Q is equal to one E, ठीक है, फिर आ जाएगा टू ई आ जाएगा, फिर थ्री ई आ जाएगा, और इसी तरह चलता रहेगा, जिससे हमें पता चलेगा कि ऑयल ड्रॉपलेट पे या तो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, या तो दो इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, या तो तीन इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, ठीक है, इसी तरह चलता रहेगा। ये फिक्स वैल्यू होगी, क्वांटाइज्ड है, मतलब ये फिक्स वैल्यू है, इनके अलावा और कोई चार्ज नहीं हो सकता, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन के बराबर चार्ज होगा, या दो के, या तीन के, या पाँच के, या दस के, इसी तरह इंटीजर्स चलते रहेंगे, इनके अलावा और कोई नहीं आ सकता। इंटीजर्स में ज़ीरो नहीं होगा, इधर ज़ीरो नहीं लगाना, मिनिमम वन लगा सकते हैं। तो वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है वन लगाने से, one point six three, one point six into ten power minus nineteen coulomb. तो ये रिजल्ट निकला कि कम से कम चार्ज इतना होता है, और ये चार्ज किसका है, इलेक्ट्रॉन का है, इलेक्ट्रॉन की मैग्नीट्यूड है, तो हम भी कहेंगे मिनिमम चार्ज किसका है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज है। एक और दो रिजल्ट बन गए, एक रिजल्ट बन गया कि the minimum charge is the charge of electron, ठीक है, वो ये हो गया। दूसरा रिजल्ट क्या बन गया, the charge of the charge on oil droplet Q is is integral multiple of minimum charge equal to 1.6 10 power minus 19, या यूं कहते हैं the charge on oil droplet is integral, N को इंटीग्रल कह रहे हैं, integral multiple of minimum charge which is equal to the charge of electron, ठीक है। ये आपके इस टॉपिक के लास्ट पैराग्राफ में मेंशन किया हुआ है। अब इधर से एक एमसीक्यूज कर लेते हैं, और एमसीक्यूज में देखिएगा ज़रा, मैं कह देता हूँ कि एमसीक्यूज में मैं इधर कहता हूँ कि हमारे पास जो चार्ज है वो है वन कूलम, ठीक है। तो बताएं कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, N for number of electrons हो गया। एक कूलम चार्ज में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे Q is equal to N E। तो Q कितना है वन, वन लगा दिया, N हमने फाइंड करना है, E कितना होता है one point six into ten power minus nineteen, ठीक है। N निकाल लें तो इसको डिवाइड कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा one over one point six into ten power minus nineteen. Solve कर लें तो ये आ जाएगा six point two five into ten power eighteen और साथ ये आ गया नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो एक कूलम में इतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो ये इसकी हमने एम सी क्यूज़ भी कर ली। अब इसको डेमो देख लेते हैं, एक प्रैक्टिकली देख लेते हैं इस डायग्राम को ये कैसे होती है, तो देखते हैं इसको अब। अच्छा एक बात आपको बताऊं कि ये अच्छा एक इम्पॉर्टेंट बात, जो भी मैं टॉपिक आपको करवाता हूँ उसको लिखा करें, ठीक है, पॉइंट्स बनाया करें और उसको फिर देखा करें कौन से पॉइंट्स आपको डिफ़िकल्ट लग रहे हैं, बुक से देखा करें, उससे रिलेटेड एम सी क्यूज़ किया करें। हाँ, जो नहीं आती वो ज़रूर डिस्कस किया करें, मुझसे पूछा करें, ठीक है। तो जो आपकी कामयाबी का राज़ है वो आपकी सेल्फ स्टडी है। अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे तो फिर आगे नहीं निकल सकते। तो ज़रूरी है कि आप सेल्फ स्टडी करें।